आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आर्मेनिया और Azerbaijan के बीच में चल रहे इंटेंस कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। ये दोनों देश एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं और अब इन दोनों देशों के बीच में ऑलमोस्ट एक वॉर लाइक सिचुएशन है। आर्मेनिया और Azerbaijan के बीच में चल रहे कॉन्फ्लिक्ट के दौरान कई सारे इंसिडेंट्स हुए हैं। इस कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत के लिए ये दोनों देश एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सीज फायर वायलेशन दूसरे देश ने किया है। हिस्टोरिकली आर्मेनिया और Azerbaijan के बीच का रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है और इस लेटेस्ट कॉन्फ्लिक्ट के दौरान जिस समय मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उस समय तक Azerbaijan के तकरीबन 20 ड्रोन्स, 30 आर्मर्ड व्हीकल्स और 3 हेलीकॉप्टर न्यूट्रलाइज कर दिए हैं। जहां आर्मेनिया ने इस इलाके में मार्शल लॉ लागू कर दिया है, वहीं Azerbaijan ने स्टेट ऑफ वॉर डिक्लेयर कर दिया है आर्मेनिया के खिलाफ। फिलहाल दोनों ही देश एक दूसरे के ऊपर long range artillery rockets fire कर रहे हैं। कई जगहों पर स्मर्च देखे गए हैं। दोनों आर्मेनिया और Azerbaijan सोवियत यूनियन के हिस्से हैं और जो मैप अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सोवियत यूनियन का मैप है, जब सोवियत यूनियन के टुकड़े हो गए थे। इस मैप में एक और दो नंबर पर जो देश दिख रहे हैं वो आर्मेनिया और Azerbaijan है और इन दोनों देशों के बीच में एक डिफैक्टो स्टेट है। ये डिफैक्टो स्टेट नगोर्नो काराबाख नाम से जाना जाता है। इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड बॉर्डर के हिसाब से ये इलाका Azerbaijan में आता है, लेकिन इस इलाके में आर्मेनियन फोर्सेस हैं और यहाँ की 90% आबादी आर्मेनियन है। और इस इलाके को लेकर Azerbaijan और आर्मेनिया के बीच में काफी दिनों से एक कॉन्फ्लिक्ट चला आ रहा है। नगोर्नो काराबाख यूएसएसआर के समय से ही सोवियत Azerbaijan से अलग होकर सोवियत आर्मेनिया से मिलना चाहता था, लेकिन जब सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेट हुआ तब ये कोशिश और भी ज्यादा तेज हो गई, जिसके बाद Azerbaijan और आर्मेनिया के बीच में एक युद्ध शुरू हो गया और इस युद्ध के अंत तक इस इलाके में काफी ज्यादा टेरिटरी आर्मेनिया के कब्जे में आ चुकी थी। लेकिन युद्ध के अंत तक जो स्टेटस को बना था वो वैसा का वैसा ही बना रहा। ये युद्ध 1994 में खत्म हो गया था और एक सीज फायर साइन हो गया था, लेकिन इस स्टेटस को को लेकर Azerbaijan के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन हमेशा था और साल 2016 में ये फ्लेयर अप हुआ। हालांकि तब ये एक इतना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ था, लेकिन अभी जो स्थिति है ये ऑलमोस्ट एक फुल ब्लोन वॉर हो चुकी है। दोनों ही देश एक दूसरे के ऊपर लॉन्ग रेंज आर्टिलरी रॉकेट्स चला रहे हैं। इलाके में हेलीकॉप्टर्स को मार के गिराया गया है, आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स को मार के गिराया गया है, टैंक्स को मार के गिराया गया है और इन सभी चीज के वीडियोस धीरे धीरे सरफेस कर रहे हैं। आर्मेनियन लोग मोस्टली क्रिश्चियंस हैं, वहीं Azerbaijan मोस्टली मुस्लिम है और हिस्टोरिकली Azerbaijan को टर्की ने सपोर्ट किया है। रिपोर्ट्स के हिसाब से इन इलाकों में टर्किश एफ सिक्सटीन देखे गए हैं, यानी टर्की ने Azerbaijan को बैक करना शुरू कर दिया है। लेकिन इस इलाके में आर्मेनिया भी अकेला नहीं है। ट्रेडिशनली रशिया आर्मेनिया का एक सपोर्टर रहा है, और रिपोर्ट्स आ रही हैं कि रशियन मिलिट्री एसेट्स आर्मेनिया में आना शुरू हो चुके हैं, यानी कि अगर टर्की इसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होता है तो टर्की डायरेक्टली रशिया के अगेंस्ट खड़ा होगा। और ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या एर्दोगान टर्की को डायरेक्टली रशिया के सामने खड़ा करना चाहेंगे। आर्मेनिया की तुलना में अजरबैजान की इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और ये चीज़ अजरबैजान की मिलिट्री के ऊपर दिखाई देती है। आर्मेनिया की तुलना में अजरबैजान की मिलिट्री के पास में ज़्यादा इक्विपमेंट है और कंपैरेटिवली इनके इक्विपमेंट ज़्यादा नए भी हैं। हालांकि दोनों ही देशों के पास में रशियन ओरिजिन के वेपन्स हैं, लेकिन अजरबैजान के पास में इन रशियन ओरिजिन वेपन्स के साथ साथ इजरायली ओरिजिन के ड्रोन्स हैं और टर्किश ओरिजिन की मिसाइल सिस्टम्स हैं। अजरबैजान की इकोनॉमी के पीछे वहां पर पाए जाने वाला ऑयल है, वहीं दूसरी ओर आर्मेनिया एक लैंडलॉक कंट्री है और आर्मेनिया अकेले टर्की और अजरबैजान का सामना नहीं कर सकता, स्पेशली तब जब अजरबैजान के पास में टर्किश बैक मिलिशिया का भी सपोर्ट है। इसको देखते हुए रशिया का रोल इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूरा वर्ल्ड ऑर्डर वुहान वायरस के बाद में बदल रहा है और हर जगह एक नया कॉन्फ्लिक्ट जन्म ले रहा है। ऐसे में देशों के बीच में बदलते हुए समीकरण के बीच में एक परफेक्ट बैलेंस बनाए रखना काफ़ी मुश्किल टास्क होगा और अगर ये टास्क पूरी तरीके से भारत कर पाएगा तो इसमें भारत के लिए एक अपॉर्चुनिटी भी होगी। आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही।